पाकिस्तान के आवाम अगर किसी की तरफ देख रहे हैं तो अब उससे विम्राब खाद है तादाद में लोगों का आने से ये वाज़े हो गया है कि खांसाब के लिए दिन पर दिन लोगों के दिलों में मुहबद बढ़ती जा रही है आप ये देखें 12 गंटे ये कैम रहा चार से पांच गंटे योगों और अब ही जारी है और इस वक्त चार हदार से गूपर इंशालला मेंबर्शिप लगता है जाईगी इक पाकिस्ताण के अवाम अगर किशी की तरफ देख रहे हैं तो अब उससे फिद्बायान हाँ पाकिस्तान को बनाने वाला भी इम्रान खान पचाने वाला भी अगर इस मुल्क की अब कोई लोगों ने उमीद बान के रखी हुए कि कोई तक्दील कर सकता है तो उसका नाम इम्रान खान है और जितने अफराद यहां है अगर आप इन में से भी किसी से पूछेंगे तुम्हारा नाम क्या है तो हम सब का नाम इम्रान खा आए हैं और हम सब की पैचान क्या है हम सब की पैचान एक है बल्ला और कौम से कह रहे हैं कि अब जहां अभी बैलेट वेपर पे बल्ला नदर आए तो बल्ले पढ़ने शाहरा है यही चाहता है इवराद का है तो हम समझते हैं कि आप देखेंगे तब्दीली जरूर आएग पुरा अमन तब्दीली और पुरा अमन इंकलाब के लिए जमूरी ने कुवेते इसी तरह कामयाब होगी है अवाम को बढ़ चड़ कर हिसा लेना चाहिए और बढ़ चड़ते एलेक्शन में निकलना चाहिए आपको पता है कि आज हमारी कैम का तीसरा दिन था और यह कैम ट पताओं के ताओं के सिता पे तो कई दादा हम लोगों को हैंडल ने कर पाए कि इतनी तादाद में लोगों का आने से ये वाज़ हो गया है कि खांसाब के लिए दिन बदिन लोगों के दिलों में मुहबबद बढ़ती जा रही है और यह जो तेरा पार्टियों का टौला ब से अपने कैसे स्कारिश करवाने थे अपने मुफाद के लिए इन्होंने हुकूमत को इतना और इतनी अवाम को इन्होंने इतना डिस्रप कर दिया कि सुर्फ अपने मुफाद के लिए हमेशा से सतर सालों से इन्होंने अपने एक वो एक कहावत कहते हैं कि अंधेर नगरी म पाकिस्तान के अवाम अगर किशी की तरफ देख रहे हैं तो आप उससे विम्राब खाने हैं अपनी तादाद में लोगों का आने से ये वाज़ हो गया है कि खान साब के लिए दिन पर दिन लोगों के दिलों में मुहबत बढ़ती जा रही है